हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टी शिवानिस किचन आज मैं आप लोगों को धही में शहद मिलाकर खाने के फाइदों के बारे में बताऊंगी धही का सेवन सेहत को काफी लाप पहुचाता है क्योंकि धही पोशक तत्वों से भरपूर होती है दही का सेवन वैसे तो आप कई तरीकों से कर सकते हैं लेकिन क्या आपने कभी दही में शहद मिलाकर सेवन किया है दही में शहद मिलाकर खाना सेहत के लिए बहत फायदिमंद होता है क्योंकि दही की तरह शहद भी पोशक तत्वों से भरपूर होता है दही में शहद मिलाकर खाने से स्वासे से जोड़ी कई समस्यों से छुटकारा मिलता है क्योंकि दही में काफी मातरा में प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन और मिन्रस जैसे पोशक्तत्व पाये जाते हैं तो वहीं शहद anti-oxidant, anti-bacterial, anti-virus, anti-inflammatory गुणों से भरपूर होता है जो शरीर को स्वस रखने में मदद करते हैं तो आईए जानते हैं धही में शहद मिलाकर खाने से होने वाले फायदों की बारे में Immunity कमजोर होने पर आप असानी से बिमारी की चपेट में आ सकते हैं ऐसे में अगर आप दही में शहद मिलाकर खाते हैं तो इसमें महजूद पोशक तत्व Immunity को बूस्ट करने में मदद करते हैं जिससे आप वाइरस और बैक्टेरिया से सुरक्षित रह सकते हैं बरता वजन कई बिमारी को जनम दे सकता है ऐसे में अगर आप दही में शहद मिलाकर खाते हैं तो ये फायदिमंद होता है क्योंकि इस मिश्टन में महजूद तत्व वजन को घटाने में मददगार साबित होते हैं दही में शहर मिलाकर खाना पाचन स्वास्ते के लिए भी फायदिमंद होता है, क्योंकि इसमें महजूद तत्व पाचन क्रिया को दुरुस्त बनाते हैं, साती इस मिश्टन का सेवन पेट में होने वाले इंफेक्शन से बचाने में भी मदद करता है। दही में लेक्टिक आसेड महजूद होता है, तो वहीं शहर में एंटिबैक्टिरियल और एंटिसेप्टिक प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं, जो इसकिन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में और इसकिन को हेल्थी रखने में मदद करते हैं। जो लोग एक्सेसाइज करते हैं, उन लोगों को वर्काउट से पहले कार्बो हाईट्रेड और प्रोटीन वाला खाना खानी की सला दी जाती है। दही प्रोटीन से भरपूर होता है और शहद में उच मात्र में ग्लुकोज होता है। अब ऐसे में जो लोग दही में शहद मिला कर खाते हैं तो इसका काफी अच्छा फायदा मिल सकता है। इसका सेवन वर्क आउट के बाद भी किया जा सकता है जिससे मसल्स रिकावरे में भी मदद मिल सकती है। दही और शहद में एंट इंफिर्मिलेटरी गुन होते हैं जो शरीर में खास्त कर पेट में होने वाली सुजन को कम करने में मदद कर सकते हैं। ये हिर देर रोक, डाइबटीज और कैंसर सहीत कई स्वास्ते समस्याओं के लिए फायदे मन्द है। तो दोस्तो अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो थोड़ा सभी हल्फुल लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब सरूर कीजिएगा धन्यवाद।